इजराइल डिफेंस फोर्सेज ईरान के परमाणु ठिकानों पर हमला करने की अब फिराक में है। इजरायली अधिकारियों ने बताया कि पश्चिमी एशिया में ईरान समर्थित विद्रोही गुटों के कमजोर पड़ने के बाद उसके परमाणु ठिकानों पर हमले के लिए ये सही समय है। सैन्य अधिकारी सही मौके की तलाश में है। आईडीएफ के अधिकारियों का मानना है कि लेबनान में हिजबुल्लाह के कमजोर पड़ने और सीरिया में असद सरकार के पतन के बाद ईरान अकेला पड़ गया है। ऐसे में वो अपने परमाणु कार्यक्रम को आगे बढ़ा सकता है, साथ ही अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए परमाणु बम भी बना सकता है। तो वहीं दूसरी तरफ इजरायली सेना सीरिया में लगातार एयर स्ट्राइक कर सैन्य ठिकानों को निशाना बना रही है। सीरिया में असद सरकार के तख्ता पलट के बाद से इजरायली हमले जारी हैं। इजरायल सीरिया के सैन्य ठिकानों और हथियारों को निशाना बना रहा है और अब तक इजरायल के हमलों में पिचासी प्रतिशत से ज्यादा एयर डिफेंस सिस्टम तबाह हो चुका है।